तो वेलकम दोस्तों, कितना बढ़िया इवेंट रहा है इंडिया के लिए polgar challenge. हमारे इंडियन टैलेंट praggnanandhaa ने ये इवेंट जीत लिया। और दूसरी बढ़िया बात ये रही कि टॉप फाइव में इंडिया के तीन प्लेयर थे। पहले praggnanandhaa जैसे कि वो जीत चुके हैं, दूसरे गुकेश और निहाल सरीन। तो इंडिया के लिए काफी बढ़िया इवेंट रहा। अब मैं आपको एक गेम दिखा देता हूँ जो praggnanandhaa ने खेला था। ये मैच डे थ्री पे खेला गया था योनस ब्यूल के अगेंस्ट, लेकिन ये गेम बहुत बढ़िया था। तो चलिए देखते हैं ये गेम। तो praggnanandhaa के पास थे ब्लैक पीसेस और योनस ने गेम की शुरुआत की डी फोर। praggnanandhaa ने खेला नाइट एफ सिक्स, सी फोर, यहाँ पे आया जी सिक्स, नाइट सी थ्री, यहाँ पे आया bishop G seven, E four, D six. King's Indian defence में गेम ट्रांसपोज हो चुका है। नाइट एफ थ्री, praggnanandhaa ने कैसल किया। तो देखिए किंग्स इंडियन डिफेंस में होता क्या है कि हम लोग सेंटर वाइट को दे देते हैं कि सेंटर कंट्रोल कर ले वो पॉन से, और फिर जो है ब्लैक किंग साइड पे अटैक स्टार्ट करता है। यहाँ पे आया बिशप ई टू, कैसलिंग की तैयारी है। यहाँ पे आया नाइट बी डी सेवन, यहाँ पे शॉर्ट कैसल किया गया और यहाँ पे आया ई फाइव। अब देखिए क्योंकि पीसेस डेवलप हो चुके हैं तो सेंटर में अटैक स्टार्ट हो गया। यहाँ पे आया बिशप ई थ्री, यहाँ पे खेला गया सी सिक्स, यहाँ पे आया डी फाइव। और प्रागु ने यहाँ सेंटर क्लोज किया और खेला सी फाइव। यहाँ पे आया नाइट ई वन, यहाँ पे खेला गया किंग एच एट। देखिए किंग एच एट का आइडिया है कि हम लोग नाइट को यहाँ ले जाएंगे, यहाँ नहीं, नाइट को यहाँ ले जाएंगे और जो बिशप ट्रेड होता है क्वीन यहाँ लाके, ये ट्रेड नहीं होगा क्योंकि ये बिशप काफी इंपॉर्टेंट पीस होता है किंग्स इंडियन डिफेंस में। यहाँ पे खेला गया जी फोर। देखिए आपको लग सकता है कि यह अटैकिंग मूव है, लेकिन ये पोजीशन में बस स्पेस गेन कर रहा है, क्योंकि ब्लैक का आइडिया है कि वो किंग साइड पे अटैक स्टार्ट करेगा, तो एफ फाइव वगैरह को स्टॉप करने के लिए योनस ने खेला जी फोर। यहाँ पे आया नाइट जी एट, जैसा आइडिया है इस स्क्वायर को कंट्रोल करने का। यहाँ पे आया क्वीन डी टू। अब देखिए आप ये बिशप यहाँ ले नहीं जा सकते क्योंकि ये नाइट और बिशप दोनों आई कर रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट पीस बचा रहेगा। और यहाँ पे एफ फाइव खेल दिया praggnanandhaa ने। यहाँ पे आया G takes F five, G takes F five, E takes F five और यहाँ पे आया नाइट ई सेवन। इस पॉन को डबल अटैक करते हुए रुक और नाइट से। तो यहाँ पे आया किंग एच वन, अपने किंग को सेव करते हुए क्योंकि ये ओपन फाइल है, अटैक आ सकता है कभी भी। यहाँ पे आया नाइट एफ सिक्स, पॉन नहीं लिया, पहले अपने पीसेस को किंग साइड पे ला रहे हैं प्रागु। यहाँ पे आया नाइट, यहाँ पे आया बिशप डी थ्री, यहाँ पे खेला गया बिशप टेक्स एफ फाइव। ये एज सच बहुत लेट में ही डेवलप होता है किंग्स इंडियन डिफेंस में ये बिशप। यहाँ पे आया रुक जी वन, इस ओपन फाइल को कंट्रोल करते हुए, और यहाँ पे आया ई फोर। देखिए ई फोर स्क्वायर आ गया, ये पॉन फिक्स हो चुका है, इसीलिए बिशप पीछे आया, bishop E two, knight G six, यहाँ पे आया रुक जी फाइव। आइडिया कि हम लोग दूसरा रुक भी लाएंगे और जी फाइव कंप्लीटली डोमिनेट करेंगे।
यहाँ पे है क्वीन डी सेवन, यहाँ पे आया नाइट सी टू, यहाँ पे खेला गया रुक एफ सेवन, यहाँ पे आया रुक ए जी वन, यहाँ पे आया रुक ए एफ एट। एफ फाइल पे रुक डबल किया praggnanandhaa ने और जी फाइल पे योनस ने। यहाँ पे आया queen E one. Queen E one देखिए एक मिस्टेक थी यहाँ पे, क्योंकि यहाँ आपको खेल देना चाहिए नाइट ई वन वगैरह, क्योंकि अगर यहाँ पे नाइट आता है ई फाइव पे तो यहाँ हम लोग टेक्स रुक टेक्स, यहाँ पे रुक टेक्स और क्वीन टेक्स के बाद क्योंकि क्वीन है तो यहाँ पे बिशप एच सिक्स आएगा। आप क्वीन को कहीं मूव करेंगे तो ये ट्रेड होके पोजीशन इक्वल रहती, लेकिन क्योंकि आपने यहाँ पे क्वीन ई वन खेला तो अब आप वो कर नहीं सकते। यहाँ पे आ गया नाइट ई फाइव जो कि काफी स्ट्रांग था। यहाँ पे आया क्वीन एफ वन, पोजीशन तो खराब हो चुकी है लेकिन योनस अभी खेल रहे हैं। देखिए एडवांटेज होना chess में बड़ी बात नहीं होती, उस एडवांटेज को कन्वर्ट करना। अब ये देखिए praggnanandhaa कैसे कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पे आया नाइट एफ थ्री, अब क्योंकि ये नाइट रुक दोनों को फोर्क कर रहा है तो इसीलिए आया bishop takes knight, E takes F three और यहाँ पे आया नाइट ई वन, इस पॉन को अटैक करते हुए, और यहाँ खेला गया नाइट जी फोर। देखिए आप पॉन कैप्चर क्यों नहीं कर सकते यहाँ पे, अगर आप कैप्चर करेंगे तो सिंपली यहाँ पे आ रहा है बिशप टेक्स सी थ्री। अगर आप बिशप कैप्चर करेंगे तो bishop E four simply winning है, ये नाइट पिंड है। आप यहाँ क्या लाएंगे, अगर रुक लाएंगे सिंपली तो यहाँ बिशप टेक्स आएगा, आप रुक से लेंगे तो आपका चला जाएगा पीसी। तो ये काफ़ी स्ट्रांग मूव है बिशप ई फोर, इसीलिए यहाँ पॉन कैप्चर नहीं हुआ। यहाँ पे आया बिशप एफ फोर, इस बिशप को बचाते हुए, और यहाँ पे आया और यहाँ पे आया बिशप डी फोर, क्योंकि अभी बिशप यहाँ से हट चुका है तो इस पे एम करते हुए इस पॉन पे यहाँ पे आया बिशप जी थ्री, इस पॉन को प्रोटेक्ट करते हुए यहाँ पे आया रुक एफ सिक्स। यहाँ पे ब्लंडर एक और आया, क्योंकि पोजीशन में कोई ऐसा नहीं मूव है कि जो आपको जिताएगा, तो होना ही था नाइट टेक्स एफ थ्री और अब आया बिशप टेक्स सी थ्री। यहाँ कैप्चर अगर आप करेंगे तो वही same idea, bishop E four काफ़ी स्ट्रांग है, इसीलिए यहाँ पे खेला गया नाइट एच फोर, इस बिशप को ही अटैक करते हुए, लेकिन फिर भी आया बिशप ई फोर चेक, यहाँ पे एफ थ्री आया और देखिए कमाल का rook sacrifice, rook takes F three. यहाँ पे आया नाइट टेक्स एफ थ्री, अब आया रुक टेक्स एफ थ्री। ये डेडली पिन है, इस क्वीन पे अटैक है, आप क्या करेंगे? यहाँ पे योनस ने खेला क्वीन जी टू, और अगर आप चाहते हो तो वीडियो पॉज करके फाइनल मूव चल सोच सकते हैं क्या प्राग ने खेला। यहाँ पे प्राग ने सिंपली खेला रुक टेक्स जी थ्री और योनस ने रिजाइन कर दिया। देखते हैं क्या होगा कुछ लाइंस। अगर आप सिंपली देखिए यहाँ पे आउट ऑफ क्वेश्चन है, अगर आप यहाँ पे बिशप लेंगे तो सिंपली नाइट एफ टू मेट है, क्योंकि ये किंग स्मॉदर्ड मेट है रुक और नाइट से।
और अगर आप यहाँ पे जो आइडिया हो सकता है एच टेक्स जी थ्री खेलेंगे तो यहाँ पे नाइट ई थ्री आएगा, इस क्वीन को अटैक करते हुए पिंड है। आप अगर बिशप लेंगे तो simply queen H three checkmate, और ये बिशप अभी भी हैंगिंग है। तो एक कमाल का गेम खेला praggnanandhaa ने और ये जीत लिया इवेंट। अगर आपका कोई वैल्यूएबल सजेशन हो तो प्लीज़ उसको कमेंट कर दीजिएगा कि किस गेम पे या किस ओपनिंग ट्रैप या आइडिया आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं।